अस्सलाम वालेकुम। तो ठंडे के टाइम हो और gajar ka halwa नहीं बने तो ऐसा तो हो नहीं सकता है। तो जाड़े में तो हर घर में gajar ka halwa बनता है। तो हम भी बस मार्केट से लिया है कि चलो बनाते हैं। तो ये मेरा डेढ़ के जी गाजर है जिसको हम अच्छा से छील के धो लिए थे और उसके बाद इसको हम कद्दूकस कर लिए हैं। तो आप चाहे तो इसको छोटे छोटे टुकड़ों में काट के इसको डायरेक्ट दूध के साथ फिर मतलब उबाल लीजिए और उसके बाद बनाइए। पर जो ऐसे घिस के बनता है ना gajar ka halwa, तो उसका टेस्ट का बात ही कुछ और होता है। तो इसके लिए हम भी घिस करके बना रहे हैं। तो मेरा सारा गाजर घिसा गया था। उसके बाद हम कुकर में घी डाले हैं दो चम्मच के करीब और उसके बाद उसमें हम इलायची कूट के डाले हैं दो। आपके पास अगर इलायची पाउडर हो तो वो आप लास्ट में ऐड कीजिएगा, मेरे पास पाउडर नहीं है तो हम इलायची को कूट के और घी में फ़ौरन दे दिए हैं और उसके बाद इसमें हम सारा गाजर को ऐड कर देंगे। तो ये तो देखने में पहले लगता है ज़्यादा है, पर बनने से तो थोड़ा कम हो जाता है। तो मेरे पास एक बीट भी था रखा हुआ, तो इसके लिए हम एक बीट को भी उसमें खुरच के डाल दिए हैं। इससे इसका टेस्ट तो अच्छा, मतलब कलर तो बहुत अच्छा होगा, टेस्ट भी अच्छा होगा, मतलब कुछ फ़र्क आएगा ही नहीं। जैसा gajar ka halwa लगता है वैसे लगता, क्योंकि बीट का भी तो हलवा बनता ही है। बोलने से ये तो मतलब और ज़्यादा हेल्दी हो जाएगा। और उसके बाद इसमें फिर हम दूध डाल दिए। तो दूध में जो मेरा मलाई था उसके साथ ही हम डाल दिए हैं, क्योंकि हम खोआ तो डालेंगे नहीं, तो अच्छा रहेगा अगर मलाई रहेगा तो उससे और टेस्ट बढ़ जाएगा। तो हम पहले थोड़ा सा दूध डाल के चला लिए, उसके बाद देखे कि थोड़ा कम पड़ा तो फिर थोड़ा सा दूध हम और डाले हैं। और उसके बाद इसको अब हम तीन चार सीटी दे के थोड़ा गला लेंगे। तो जो ये खुरच के बनता है ना, तो ये दानेदार वाला बनता है, तो उससे टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। तो देखिए तीन चार सीटी में मेरा ये एकदम परफेक्ट गला है, क्योंकि ये तो अभी भुनाएगा, भुनते भुनते ये पानी इसका सूखेगा दूध मतलब, और उसके बाद ये जो थोड़ा बड़ा बचा हुआ वो भी पूरा गल जाएगा। तो बस इसको अब हम थोड़ा सा भून लेते हैं, ये भूनते भूनते तो गल जाएगा। तो इसके लिए अब इसका मतलब थोड़ा सा हम घी इसमें और डाल रहे, क्योंकि हलवा तो आप कोई सा भी बनाइए, मतलब घी तो पड़ता ही है। और फिर आपके अपने अकॉर्डिंग आपके पास जो हिसाब से हो आप वैसे भी डाल सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि बहुत घी डालें उसके बाद ही अच्छा टेस्ट आता है, कम घी में भी बना सकते हैं। पर क्या है कि घर में घी निकालते हैं ना तो थोड़ा रहता है, तो इसके लिए भर भर के डाल दे रहे हैं। तो फिर उसको हम अच्छा से भून दिए। भूनने के बाद अब हम इस पर चीनी डाल रहे हैं। तो चीनी को आप अपने स्वाद के अनुसार डालें, जितना मीठा खाना आप पसंद करते हैं। ऐसे तो गाजर मीठा होता है तो उसके लिए चीनी उतना ज़्यादा नहीं लगता है, पर फिर भी आप जितना मीठा खाते हो आप उस हिसाब से मीठा करें। तो अब इसको चीनी डाल दी। अब चीनी गलने तक का थोड़ा सा और हम भूनेंगे। तो ये मेरा घी भी थोड़ा थोड़ा छूटने लगा है। और उसके बाद ये पा मतलब सारा दूध सूख गया है, चीनी भी गल गया है ऑलमोस्ट। अब ये बस हो जाएगा थोड़ा सा और।
तो ठंडे के टाइम में तो बहुत फ्रेश अच्छा गाजर मिलता है। मतलब एक ऑरेंज गाजर होता है और एक जो लाल टाइप वाला होता है तो ये लाल वाला सीज़न के टाइम में मिलता है ना ठंडा में तो इसका ही हलवा ज़्यादा अच्छा बनता है। इसके लिए ठंडे में तो हर घर में ही gajar ka halwa बनता है। तो हम भी सोचे चलो बनाते हैं बच्चों लोग के लिए, ये लोग टिफ़िन में ले जाने का ज़िद कर रहे थे। तो इसके लिए बस अब मेरा रेडी हो गया है। तो थोड़ा सा इसमें अब हम ड्राई फ्रूट्स डाल रहे हैं। तो आधा एक चम्मच जैसे घी डाले और हम, और उसमें हम काजू और बादाम था तो उसको टुकड़ा कर दिए है छोटा छोटा और उसके बाद इसमें हम इसको भून ले रहे हैं। भूनने के बाद इसी में हम गाजर को पलट के बस थोड़ा सा और एक दो मिनट पकाएंगे और उसके बाद रेडी। तो अगर आपको मेरा रेसिपी पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ आप लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बस आप लोग भी अपने घर में लाइए गाजर और बनाइए और इन्जॉय कीजिए। <laughs> ऐसे तो ये बना के आराम से रहेगा। अगर आप ज़्यादा बना लेते हो तो फिर आप सप्ताह भर भी स्टोर करके खा सकते हैं। तो आप अपने अकॉर्डिंग मतलब जितना आपको सुखाना, हम बहुत ज़्यादा नहीं सुखाते, मेरा ये थोड़ा जैसे गीला गीला लग रहा है, हमको ऐसे ही पसंद आता है। क्योंकि एक दो दिन चलता है ना तो उसको फिर गर्म कीजिए तो वो और सूखते ही जाता है। तो देखिए हम किशमिश भूल भूल गए थे डालने के लिए तो अभी किशमिश ऐड की है लास्ट में। अब बस इसको एक दो मिनट और बनाएंगे, भूनेंगे और उसके बाद मेरा हलवा बन के रेडी हो गया। तो आप लोग भी बनाइए और स्टोर करके आराम से खाइए, क्योंकि ये तो थोड़ा मतलब एक दो दिन भी हो जाता है तो वो और अच्छा टेस्टी ही लगता है। तो देखिए कितना टेस्टी दिख रहा है मेरा gajar ka halwa। तो आप लोग भी बनाइए, खाइए और इन्जॉय कीजिए और अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।